नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, कल दोपहर से ये तस्वीर सोशल मीडिया पे बार-बार घूमती फिर रही है और ये तस्वीर मानो कह रही हो कि कांग्रेस की हर लीडरशिप को, कांग्रेस के हर नेता को, कांग्रेस के हर कार्यकर्ता को और कांग्रेस के पसंद करने वाले हर उस व्यक्ति को जख्म पे नमक छिड़कने का काम कर रही हो जो जो इस पार्टी की जीत की उम्मीद लगाए बैठे थे। कल दोपहर से जब से चार राज्यों के चुनाव नतीजे आए हैं, अगर उसमें आप तेलंगाना को छोड़ दीजिए तो बाकी तीन राज्यों के चुनाव नतीजे और उस पर आज मिजोरम के चुनाव नतीजे भी जोड़ लीजिए, जहां पर कांग्रेस को 40 में से सिर्फ एक सीट मिली है, वो भी तब जब राहुल गांधी अकेले राष्ट्रीय नेता थे जिन्होंने मणिपुर में जाकर चुनाव प्रचार किया और साथ में मिजोरम में चुनाव प्रचार किया और साथ में उससे पहले मणिपुर का दौरा भी किया था। उसके बावजूद आज मिजोरम में कांग्रेस को सिर्फ एक सीट मिल रही है। तो इन चारों राज्यों के चुनाव नतीजों से मुझे लगता है कांग्रेस पार्टी को कुछ सबक तो हाथों हाथ ले लेने चाहिए। वो सबक है कि किस तरह से एक आदमी का अहंकार, किस तरह से एक शख्स की जिद या किस तरह से एक शख्स की गलतफहमी कह ले या अति आत्मविश्वास न सिर्फ उस नेता को बल्कि पूरी पार्टी को अर्श से सीधा फर्श पर गिरा देता है। आप जानते हैं मैं किसकी बात कर रहा हूं। अहंकार कमलनाथ का, जिद अशोक गहलोत की और अति आत्मविश्वास भूपेश बघेल का। ये बहुत था। और दूसरी तरफ एक शख्स जिसका नाम रेवंत रेड्डी था और उसकी एक टीम, मेहनत के दल पर क्या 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 नहीं जा क्या क्या किया नहीं जा सकता, मेहनत की जाए तो किस्मत बदली जा सकती है, उसका एग्जाम्पल भी इसी पार्टी के एक नेता ने दिया है। तो ये कुछ चीज़ें थी। दरअसल आज बहुत सारे लोगों ने, आपने देखा होगा कल से लेके बहुत वीडियोस आपने देखा होगा कि कांग्रेस ने कहाँ कहाँ गलतियां की, कांग्रेस को क्या क्या नुकसान हुआ, कांग्रेस कैसी है वैसी है। ये मैंने भी एक पूरा फर्रा तैयार कर रखा है कि कांग्रेस की क्या क्या गलतियां हैं। मैं भी चाह रहा था कि इस तरह की बात इन पे बात करूं कि कांग्रेस ने क्या गलत किया और क्या करना चाहिए, लेकिन फिर मुझे लगा कि नहीं, आज मुझे इस बात पे वीडियो बनाना चाहिए कि क्या सच में इन चुनाव से कांग्रेस को सिर्फ मायूसी ही मायूसी हाथ लगी है या कुछ पॉजिटिव भी है, या फिर इस चीज़ पे भी बात करना बहुत ज़रूरी है कि दरअसल ये चुनाव नतीजे सबको हजम क्यों नहीं हो रहे। यहाँ तक कि बीजेपी में भी पूरी तरह से ये चुनाव नतीजे हजम नहीं हो रहे हैं, कुछ तो वजह है। तो फिर मैंने चुना आज इसी इसी विषय पे चुनते हैं, इसी पे बात करते हैं। तो सबसे पहले मेरे सामने मायावती का ये ट्वीट आया।
मायावती लिख रही हैं कि जो मायावती का ट्वीट है उसमें साफ लिखा है कि जिस तरह के चुनाव नतीजे आए हैं, जो मैं कह रहा हूं वही बात मायावती कह रही कि हजम नहीं हो रहे, क्योंकि कहीं पर भी इस तरह का माहौल नजर नहीं आ रहा था। ये एक शख्स है, इनको आप पहचानते होंगे, योगेंद्र यादव। किसी जमाने में इस देश के सबसे बड़े सेफोलॉजिस्ट माने जाते थे, यानी योगेंद्र यादव जो आंकड़े देते थे 99% स्ट्राइक रेट उनका होता था, अक्सर ये सही निकलते थे। ये अलग बात है कि अभी राजनीति में आ गए हैं, लेकिन सेफोलॉजिस्ट तो इनके अंदर आज भी जिंदा है ना। तो इनका भी कहना, योगेंद्र यादव का भी ये कहना है कि जब मध्य प्रदेश जैसा राज्य जहां कांग्रेस और बीजेपी के बीच 9% के करीब करीब 9% के वोट, वोट परसेंट का मार्जिन रहा हो, वो लोगों को क्यों समझ में नहीं आया? ना किसी एग्जिट पोल ने इसे भांपा, ना पत्रकारों ने इसे भांपा, ना आम लोगों ने इसे भांपा, ना कांग्रेस ने नापा। ऐसा कैसे हो सकता है? योगेंद्र यादव का कहना है कि जब बात एक परसेंट, डेढ़ परसेंट, आधा परसेंट की होती है तब समझ में आता है कि चीजें इतने कम परसेंटेज का डिफरेंस नहीं पता लगता, लेकिन जब 9% का डिफरेंस होता है तो वो सामने दिख जाता है कि हवा एक तरफ चल रही है, एक पार्टी साफ होने वाली। जैसा पिछले साल गुजरात में साफ दिख रहा था कि कांग्रेस का वहां पर सफाया होने वाला है, बीजेपी एक तरफा जीतने वाली है और नतीजे भी वैसे ही आए। तो मध्य प्रदेश में ऐसा क्यों नहीं दिखा किसी भी पोलस्टर को, और छत्तीसगढ़ में तो बिल्कुल ही सब के सब गलत साबित हुए, ऐसा क्यों? अब मायावती और योगेंद्र यादव की ये बातें शक तो जाहिर करती हैं, संदेह तो पैदा करती हैं कि क्या कुछ हुआ है पर्दे के पीछे जिन्होंने ये चुनाव नतीजे कुछ इस तरह से सामने ला खड़े कर दिए। देखिए, मैं एक पत्रकार हूं। एक पत्रकार तब तक किसी बात की पुष्टि नहीं करता जब उसके पास कोई पुख्ता सबूत ना हो। तो इसलिए एक पत्रकार के तौर पर मैं इन चीज़ों की पुष्टि नहीं कर सकता कि हाँ ये बात सही है, ये संदेह सही है। लेकिन हाँ, एक आम नागरिक के नाते मैं ये ज़रूर कह सकता हूँ कि संदेह तो ज़रूर पैदा करता है। अब कुछ अलग-अलग थ्योरियां इस पे चल रही है। एक थ्योरी जो सबसे ज़्यादा चल रही है वो थ्योरी ये है कि सारा खेल दरअसल ईवीएम का है। जो भी हुआ है ईवीएम के थ्रू ही हुआ है। और जो मध्य प्रदेश में दो दिन पहले ही, तीन दिन पहले बैलेट पेपर खुलने की वीडियो सामने आए थे, वो जानबूझ के ध्यान डाइवर्ट करने के लिए किए गए थे। ये थ्योरी चल रही है, मैं आपको फिर बता दूं, ये मैं नहीं कह रहा। उसी थ्योरी का पार्ट ये है कि देखिए, ये तो हम सब भी कह रहे थे, मैं भी कह रहा था कि मध्य प्रदेश की हार बीजेपी को सबसे बड़ी चुभेगी, क्योंकि मध्य प्रदेश संघ की प्रयोगशाला है शुरू से लेके आज तक और सबसे बड़ी प्रयोगशाला है, उसे संघ किसी भी हालत में बीजेपी हाथ से नहीं जाने देना चाहती। तो सबसे बड़ा खेल वहीं पर हुआ है, अगर किसी चीज का हुआ है, चाहे वो ईवीएम का हुआ है, चाहे हुआ है, क्योंकि वहां पास जो मैंने कहा योगेंद्र यादव की भी जो बात है कि वो बाजी ऐसे पलटी कि किसी की समझ में ही नहीं आया।
किसी को भी समझ में नहीं आया सिवाय दो एजेंसीज को जिन्होंने एग्जिट पोल में ये आंकड़े दिखाए थे, लेकिन इतना नंबर उन्होंने भी नहीं छुआ था। बीजेपी के नेता खुद अपनी रैलियों में, अपने भाषणों में और अपने इंटरव्यूज में 130, 135 तक पहुंच पा रहे थे। उससे आगे किसी ने दावा भी नहीं किया था कि पार्टी इतनी जीत रही है। तो अचानक से नंबर 165 पार कैसे हो गया, सवाल तो पैदा करता है। तो लोगों का कहना है कि क्योंकि किसी भी हालत में जो है वो मध्य प्रदेश बीजेपी हारना नहीं चाहती थी, इसलिए वहां खेला हुआ और उस मध्य प्रदेश के जरिए पूरे देश को एक संदेश देना चाहती है कि जो संघ की हिंदुत्व की लेबोरेटरीज हैं मध्य प्रदेश और गुजरात, वो दोनों पूरी तरह से बीजेपी के साथ खड़े हैं और उससे संदेश हर उस राज्य को देने की कोशिश की गई जहां जहां बीजेपी का हिंदुत्व का कार्ड चलता है। आप देखिए गुजरात में भी इसी तरह के नतीजे आए और मध्य प्रदेश में भी आए, लेकिन फर्क वही जो मैंने पहले कहा कि गुजरात में पहले से लोगों ने प्रेडिक्ट कर लिया था कि गुजरात में तो कुछ इसी तरह के एक तरफा आंधी बीजेपी के लिए चल रही है, लेकिन मध्य प्रदेश में उल्टा कांग्रेस के लिए गांधी बोल रहे थे और बीजेपी को हारने की कगार पे खड़ा कर रहे थे, लेकिन हुआ उसके उल्टा। अब बात आती है कि भाई चलिए मध्य प्रदेश में उन्होंने ऐसा किया, तो थ्योरी में सवाल उठता है कि फिर राजस्थान, छत्तीसगढ़ और तेलंगाना में क्या हुआ? तो उसका जवाब लोग ये दे रहे हैं कि देखिए छत्तीसगढ़ में भी वही हुआ, क्योंकि मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ हैं तो जुड़े हुए कभी तो एक ही राज्य हुआ करते थे। छत्तीसगढ़ में भी वही खेल हुआ, छत्तीसगढ़ में भी किसी को मध्य प्रदेश से ज्यादा झटका तो छत्तीसगढ़ का लगा, जिसमें मैं भी एक शामिल हूं कि छत्तीसगढ़ कांग्रेस कैसे हार गई। छत्तीसगढ़ में तो किसी ने सपने में भी नहीं सोचा था कि छत्तीसगढ़ कांग्रेस के हाथ से निकल सकता। हाँ, मुझे ये लगा था कि पिछली बार का नंबर रिपीट नहीं कर पाएगी, इसलिए मैंने 55 के आसपास रखा था कांग्रेस को, लेकिन ये नतीजे की उम्मीद किसी ने नहीं की थी। छत्तीसगढ़ में भी वही खेला हुआ, लेकिन राजस्थान में क्योंकि कांग्रेस को पहले से लग रहा था कि वो कमजोर है और बीजेपी को पहले प्री पोल सर्वे में भी और फिर एग्जिट पोल में भी बीजेपी को एज दिखाया था, ज्यादातर लोगों ने बीजेपी की सरकार बनती दिखाई थी, तो बीजेपी को मालूम था कि वहां पर वो जीतने की पोजीशन में है, तो इसलिए बीजेपी ने राजस्थान में ज्यादा छेड़छाड़ नहीं की है। राजस्थान में जो नतीजे आए हैं वो जेन्युइन है, उसके बारे में जो थ्योरी चल रही है, मैं फिर बोल रहा हूं आपको कि ये सारी थ्योरियां चल रही है, मैं ये इसको कंफर्म नहीं कर रहा, लेकिन थ्योरी में यह है कि राजस्थान बीजेपी ने नहीं छेड़ा। राजस्थान में जो नतीजे आए हैं वो जेन्युइन है, क्योंकि वहां लग रहा था कि बीजेपी को एज है और बीजेपी निकाल सकती है। अब रही बात तेलंगाना की, तो तेलंगाना में तो बीजेपी गिनती में थी ही नहीं, ये मालूम है, उसके बावजूद भी एक से लेके आठ तक पहुंच गई है बीजेपी, एक सीट से आठ सीट पे पहुंच गई है। तो कुछ तो खेल वहां भी हुआ है, खास करके उस सीट पे जहां बीजेपी के एक नेता ने ना सिर्फ केसीआर को हराया जो सिटिंग मुख्यमंत्री थे, बल्कि जो अगले भावी मुख्यमंत्री रेवंत रेड्डी उनको भी हराया। दोनों को हरा के बीजेपी का विधायक जीता है। तो एक सीट का नतीजा संदेश देने के लिए बहुत होता है और आप इसका अंदाजा इस बात से लगा सकते हैं कि कल प्रधानमंत्री ने बीजेपी मुख्यालय में जब तीनों राज्यों की जीत के बाद अपनी बात शुरू की तो पहली बात उन्होंने क्या कही कि इस जीत का शोर तेलंगाना तक पहुंचना चाहिए। यानी वहीं से उन्होंने शुरू कर दिया कि दक्षिण तक अब बीजेपी का अगला टारगेट है। तो ये कुछ थ्योरियां हैं जो अगर देखा जाए, सोचा जाए तो सही भी लगती हैं, लेकिन जब आप तथ्यों की बात करते हैं तो तथ्य इनके जो है इनको पुष्टि, इनकी पुष्टि के लिए कोई तथ्य नहीं मिलते तो आप इन्हें सच भी नहीं मान सकते। लेकिन थ्योरेटिकली अगर आप देखेंगे तो कहीं ना कहीं शक तो जरूर होता है। चलिए, इन चुनाव में खैर जो हुआ सो हुआ, जो नतीजों में जो हुआ वो अलग बात है, जो थ्योरी चल रही है वो अलग बात है। लेकिन अब इसका अगर सेकंड पार्ट इस प्रोग्राम का देखा जाए तो बात की जाए, क्या कांग्रेस के लिए ये चुनाव नतीजों से सिर्फ मायूसी ही हाथ लगी है? जी नहीं, बिल्कुल नहीं, मैं इसे नहीं मानता। क्या कांग्रेस को मंथन करने की जरूरत है? जी हाँ, बिल्कुल मंथन करने की जरूरत है। क्या कांग्रेस को बदलाव करने की जरूरत है? जी हाँ, बहुत जबरदस्त तरीके से बदलाव करने की जरूरत है। ये तीन पॉइंट है दरअसल मेरे हिसाब से आउटकम जो कांग्रेस के लिए आते हैं इन चुनाव से। मोटे तौर पर अगर आप इसका निष्कर्ष निकालें जो पूरे चुनाव का, तो ये तीन पॉइंट पे आते हैं। सबसे पहली बात तो कि कांग्रेस को मायूस होने की जरूरत क्यों नहीं है। कांग्रेस को मायूस होने की जरूरत इसलिए नहीं है कि जो आपकी स्क्रीन पे आंकड़े हैं जरा इन पर नजर डालिए, जरा कांग्रेस का वोट शेयर देखिए, चाहे राजस्थान हो, चाहे मध्य प्रदेश हो, चाहे तेलंगाना हो, तीनों ही राज्यों में कांग्रेस ने जो पिछली बार अपना वोट शेयर लिया था जस का तस कायम रखा है। अब उसके साथ जरा कांग्रेस को मिले कुल वोटों की संख्या देखिए और बीजेपी के वोटों की देखिए, बहुत कम मार्जिन है दोनों के वोट्स में। तो इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब यह होता है कि कांग्रेस को चिंता करने की, मायूस होने की जरूरत इसलिए नहीं कि कांग्रेस ने अपनी जमीन इन राज्यों में नहीं खोई है। हाँ, कांग्रेस ने गेन नहीं किया है, गेन नहीं किया है तो अपनी जमीन खोई भी नहीं है। तो बीजेपी को अगर इतना बड़ा गेन मिला है तो किसके आधार पर मिला है, किसकी वजह से मिला? वो मिला है वहां की क्षेत्रीय पार्टियों की वजह से, जैसे समाजवादी पार्टी होगी, बीएसपी हो गई, सीपीएम हो गई और छोटे-छोटे पार्टियां, उनका वोट बीजेपी को ट्रांसफर हुआ है। कांग्रेस का वोट कांग्रेस के पास जस का तस रहा है। और अब अगर इनके 2019 के लोकसभा चुनाव को देखें और फिर 2024 के चुनाव को देखें तो भी कांग्रेस को ज्यादा नुकसान नहीं हुआ है, क्योंकि पिछली बार भी 2019 में राजस्थान में 25 की 25 सीटें एनडीए के पास थी, 24 बीजेपी के पास, एक अलाई के पास, मध्य प्रदेश में सिर्फ एक सीट कांग्रेस जीत पाई थी, बाकी सब की सब बीजेपी को गई थी। तेलंगाना में भी मेरे ख्याल जो है वो छत्तीसगढ़ में सिर्फ दो सीट कांग्रेस जीत पाई थी और तेलंगाना में भी दो या तीन सीट जीत पाई थी। बीजेपी को जो है वो काफ़ी फायदा हुआ था। तो टोटलिटी में यह है कि अगर बीजेपी इन राज्यों को स्वीप भी कर लेती है, खास करके मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, तो भी कांग्रेस को सिर्फ तीन सीट का नुकसान होता है, बीजेपी को सिर्फ तीन सीट का फायदा होता है। लेकिन यहाँ पेच ये है कि पिछली बार बीजेपी अपनी पीक छू चुकी है और बीजेपी के लिए पिछली परफॉर्मेंस रिपीट करना नामुमकिन है। मैं मुश्किल नहीं कह रहा, मैं कह रहा हूं नामुमकिन है। तो इसलिए आप ये मान के चलिए कि बेशक कांग्रेस इन तीन राज्यों में चुनाव हारी है, लेकिन लोकसभा चुनाव में चाहे एक ही सीट का फायदा हो, ज्यादा नहीं कहता, चाहे मैं एक ही सीट का फायदा हो, हो सकता है दस सीट का भी फायदा हो, लेकिन फायदा होगा तो सिर्फ कांग्रेस को होगा। ये भी आप मान के चलिए, ये तय बात है कि कांग्रेस की सीटें तीन से ज्यादा बढ़ेंगी इन तीन राज्यों में। तो इसका मतलब ये भी एक पॉइंट हुआ कि कांग्रेस को मायूस होने की ज्यादा जरूरत नहीं है। अब एक थोड़ा सा इमेजिनरी या आप ये कह सकते हैं कि इमोशनल या भावनात्मक तरीके से अगर आप देखें तो एक उम्मीद ये भी है कि पिछली बार 2019 में राजस्थान भी कांग्रेस ने जीता था, मध्य प्रदेश भी कांग्रेस ने जीता था, छत्तीसगढ़ भी कांग्रेस ने जीता था। तीनों राज्यों में कांग्रेस की सरकार बनी थी, लेकिन छह महीने बाद जब लोकसभा चुनाव हुए तो नतीजे बिल्कुल उल्टे आए। कांग्रेस साफ हो गई, सिर्फ तीन सीटें जीत पाई और बीजेपी एक तरफा जीत ले गई। लेकिन इस बार तीनों राज्यों में बीजेपी जीती है, तो क्या हवा अब 2024 के लोकसभा चुनाव में छह महीने बाद कांग्रेस के पक्ष में बहेगी? उम्मीद है, हाइपोथेटिकल है ये चीजें, लेकिन क्योंकि हम हिंदुस्तानी लोग हैं, हिंदुस्तान में जो है भावनाएं बहुत चलती है, तो जो कांग्रेस के समर्थक है उनकी ऐसी भी भावना है, ये भी हो सकता है। तो ये भी एक उम्मीद की किरण है, ये भी जो है आपके मायूसी के बादल को छांटती है। अगला पॉइंट जो कांग्रेस के लिए बहुत पॉजिटिव, जो मायूसी को हटाकर एक पॉजिटिविटी लाता है इन चुनाव का नतीजा, वो ये है कि अब तो कांग्रेस को ये बात समझ में आनी चाहिए कि जो पॉलिटिक्स में कुछ लोगों के रिटायर करने का वक्त आ चुका है। आप नहीं रिटायर करोगे तो पब्लिक इस तरह से रिटायर कर देगी, इसलिए बेहतर है कि पार्टी खुद ही ऐसे लोगों को रिटायर कर दे जो बार-बार आजमाए जा चुके हैं, लेकिन वो हर बार फूके हुए कारतूस साबित होते हैं। अब मैं नाम नहीं लूंगा, लेकिन ये क्लियर मैसेज पब्लिक ने दे दिया है कांग्रेस को कि अगर आप 24 में कुछ करना चाहते हो तो ये बदलाव लाना ज़रूरी है और नए चेहरा देना बहुत ज़रूरी है। आप उदाहरण अपने तेलंगाना को देख लीजिए, आपने वहाँ नया चेहरा दी, दिया, नई लीडरशिप दी, नई लीडरशिप ने नया जोश पैदा किया और आपको 10 साल बाद लगातार हारने के बाद सत्ता में बिठा दिया।
एक और पॉजिटिव चीज कांग्रेस के लिए ये निकल के आती है इन चुनाव से, खास करके वो तेलंगाना से, कि आपने, कांग्रेस ने मतलब अपनी जमीन किसको खोई थी। कांग्रेस की जमीन पर उगी हैं सब की सब क्षेत्रीय पार्टियां। जो भी पार्टियां आप गिन लीजिए, नाम ले लीजिए, मैं सबके नाम क्या लूं, सब की सब कांग्रेस की जमीन पे उगी है। लेकिन तेलंगाना में आपने एक रीजनल पार्टी को जो आप ही की जमीन पे उगी थी उसको हरा कर 10 साल बाद जो है सत्ता हासिल की है, एक रीजनल पार्टी को कांग्रेस ने हराया। तो वह एक उम्मीद ये बनती है कि अगर कांग्रेस सही तरीके से काम करे, सही लीडरशिप को मौका दे, तो आपका पुराना वोट बेस उनसे निकलकर आपके पास आ सकता है। आप भूलिए मत, 2019 के आंकड़ों पे अगर नजर डालेंगे तो सिर्फ 37% वोट बीजेपी को गया है, बाकी 63% वोट बीजेपी के खिलाफ था। उस 63% वोट में कम से कम 50% वोट ऐसा है जो किसी वक्त कांग्रेस का हुआ करता था, कांग्रेस से छिटक के दूसरी क्षेत्रीय पार्टियों को गया है। तो अगर तेलंगाना में आप एक क्षेत्रीय पार्टी से अपना बेस वापस ले सकते हैं तो बाकी जगहों पर क्यों नहीं कर सकते हैं। ये भी कांग्रेस के लिए एक पॉजिटिव साइन है। अब बात कि कांग्रेस को मंथन की जरूरत है। जी हाँ, बहुत मंथन की जरूरत है। और सबसे पहली जरूरत क्या है? सबसे पहली जरूरत तो ये है कि आपको अब एक क्लियर करना पड़ेगा कि आपकी विचारधारा दरअसल है क्या। विचारधारा की बात इसलिए आ जाती है कि राहुल गांधी बात करते हैं सर्वधर्म स्वभाव की, बात करते हैं सोशल जस्टिस की, बात करते हैं जिसकी जितनी आबादी उसका उतना हक, बात करते हैं हर धर्म को साथ ले जाने की। वो गुरुद्वारे जाते हैं, मस्जिद जाते हैं, चर्च जाते हैं, मंदिर जाते हैं। लेकिन जब आपके क्षेत्रीय नेतृत्व की बात आती है, वो लाइन पकड़ते हैं सॉफ्ट हिंदुत्व की। वो मंदिर बनवा रहे होते हैं, वो बाबाओं को अपने यहाँ पर बुला रहे होते हैं, वो बाबाओं को नतमस्तक हो रहे होते हैं, वो साधुओं का जो है वो गुणगान कर रहे होते हैं। तो ऐसे में आपकी आइडियोलॉजी नीचे जो वर्कर है, जिसने दरअसल पार्टी को चलाना है, पार्टी को जिताना है, उस तक तो पहुंचती ही नहीं। क्लियर कंफ्यूजन जनता में जाता है कि नेता कुछ और बात करता है और उसके नीचे वाले नेता कुछ और बात करते हैं। तो ऐसे में अब ये जो शिवराज सिंह माफ कीजिए कमलनाथ या दिग्विजय सिंह या ashokgehlot या आप भूपेश बघेल भी लीजिए, इस तरह की राजनीति करने वालों को थोड़ा सा स्ट्रीमलाइन करना पड़ेगा कि जो आपका सर्वोच्च नेतृत्व विचारधारा पे चल रहा है, वही विचारधारा दरअसल पार्टी की विचारधारा, वो टॉप टू बॉटम वही विचारधारा का मैसेज पहुंचना चाहिए और यह कंफ्यूजन वाली स्थिति नहीं होनी चाहिए। दूसरा ये कि राहुल गांधी तो अपनी हर रैली में, हर सभा में, हर प्रेस कॉन्फ्रेंस में अडानी का जिक्र करते हैं, अडानी पे हमला करते हैं, लेकिन जब क्षेत्रीय नेतृत्व की बात आती है तो वो अडानी के मुद्दे को छूना भी नहीं चाहते, बल्कि अडानी के साथ जो मिलके प्रदेश में अपने अपने राज्यों में इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं। तो ये भी एक दो दोगला चेहरा कांग्रेस का सामने आता है। इन्हीं दोगले चेहरों की वजह से आप लोगों में ये विश्वास नहीं जगा पाते कि जो हम गारंटियां दे रहे हैं आप उन पे भरोसा कीजिए। लोग उन पे नहीं भरोसा करते, मोदी की गारंटी पे भरोसा करते हैं। ये चीज़ भी पार्टी में मुझे लगता है अब क्लैरिटी होनी चाहिए। इसके अलावा भी कांग्रेस में बहुत सारी चीज़ें मैंने कहा, जैसे मैंने पूरा एक फर्रा बना रखा है, इस पे मैं अगले वीडियो में या किसी और वीडियो में बात करूंगा, क्योंकि आज इन सब चीज़ों पे बात करूंगा तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। लेकिन अब बात यह है कि क्या कांग्रेस को बदलाव करने की ज़रूरत है? जी हाँ, बहुत सारे बदलाव करने की ज़रूरत है, क्योंकि वक्त दरअसल बहुत कम है। अगर वक्त बचता लोकसभा चुनाव के लिए तो इतने बदलाव करने की ज़रूरत नहीं होती, वो धीरे-धीरे होते अपने आप वक्त के साथ। लेकिन अब तुरंत बहुत सारे बदलाव करने की ज़रूरत है। उनमें से भी मैं सारे बदलाव की बात इस वीडियो में नहीं करूंगा, आपको मोटा-मोटा दो तीन बदलाव का ज़रूर जिक्र कर देता हूं। सबसे पहला बदलाव तो ये है कि जो पार्टी में एक रिवाज चला है, अब मुझे नहीं मालूम ये बात मुझे कहनी चाहिए या नहीं कहनी चाहिए, लेकिन ये सच्चाई है, इसलिए आपको जानना बहुत ज़रूरी है। राजस्थान हो, मध्य प्रदेश हो, छत्तीसगढ़ हो, जब आप जिस उम्मीदवार को उतारते हैं मैदान में, तो आप को, आप मतलब कोई पार्टी जब उनसे पूछती है कि ये हमारे स्टार प्रचारक है, आप इसमें लिस्ट, अपनी प्रेफरेंस की लिस्ट दे दीजिए कि आप किस किस को अपने यहाँ पर प्रचार के लिए बुलाना चाहते हैं, फिर पार्टी उसके टाइम टेबल के हिसाब से एडजस्ट करने की कोशिश करती है। मैं जानकर बड़ा हैरान हुआ था जिस दिन मुझे ये पता लगा था, वो मैंने जिक्र नहीं किया, लेकिन मुझे लगा क्योंकि हो सकता है कि गलत खबर मुझ तक पहुंचाई गई हो, जानबूझ के लोग जो है वो कंफ्यूजन पैदा करना चाहते हो, नतीजे आएंगे पता लग जाएगा। लेकिन अब नतीजे आ गए तो मुझे वो बात कहीं सच नजर आ रही है कि राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ तीनों ही जगह से जो स्टेट की टॉप लीडरशिप है ना, उन्होंने जो अपने यहाँ पर प्रचारकों की लिस्ट दी थी, उसमें राहुल गांधी किसी में पांचवें नंबर पे थे तो किसी में छठे नंबर पे थे। सोच सकते हैं आप। प्रियंका गांधी ज़्यादातर लिस्ट में तीसरे नंबर पर थी। पहले नंबर पे मध्य प्रदेश में कमलनाथ ने अपने आप को रखा था, राजस्थान में ashokgehlot ने अपने आप को रखा था। राजस्थान में सूची में sachinpilot चौथे नंबर पे थे, याद रखिएगा। प्रियंका गांधी तीसरे पे थे, sachinpilot चौथे नंबर पे थे, ashokgehlot पहले नंबर पे थे और दूसरे नंबर पे कुछ जगह पर डोटासरा थे तो कुछ जगह पर सीपी जोशी थे, यानी अलग-अलग जगहों से थे। rahulgandhi पांचवें नंबर पे थे, मध्य प्रदेश में राहुल गांधी छठे नंबर पे थे, छत्तीसगढ़ में राहुल गांधी शायद चौथे नंबर पे थे मेरे ख्याल, और प्रियंका गांधी वहाँ शायद तीसरे नंबर पे थी, भूपेश बघेल, टी एस सिंहदेव के बाद।
जबकि आप बीजेपी की तरफ देखिएगा कि जब भी कोई पूछेंगे कि आपके यहाँ कौन आना चाहिए तो उनके बिना पूछे सबसे पहले मोदी, फिर अमित शाह, फिर उसके बाद जेपी नड्डा, फिर स्थानीय नेतृत्व की बात आती है। यहाँ उल्टा है। ये बात देखा जाए तो पार्टी के लिए बहुत बहुत नुकसानदेह है। आप सोचिए, आप जिस नेता को लिस्ट में पांचवें या छठे नंबर पे रखते हैं और वो आपका सबसे बड़ा नेता है, उसे जब आप अपने यहाँ रैली में बुलाते हैं तो क्या आप उस पर विश्वास करेंगे या उसके लिए उस जोश से काम करेंगे या सिर्फ एक फॉर्मेलिटी के तौर पर उन्हें यहाँ बुलाएंगे? ये दरअसल कांग्रेस के अंदर जो क्षेत्रीय नेतृत्व को बहुत बढ़ावा मिल गया ना कांग्रेस के अंदर। दरअसल मैं कहने का मतलब मेरा यह है कि कांग्रेस ने एक गलती इन चुनाव में ये भी की कि जो क्षेत्रीय नेतृत्व है उस पर बहुत ज़्यादा भरोसा किया, और इसमें कांग्रेस की गलती भी नहीं है। दरअसल कर्नाटक के जो नतीजे आए वो क्षेत्रीय नेतृत्व ने कर्नाटक में नतीजे दिलाए, कर्नाटक में जीत दिलाई सिद्धारमैया और डी के शिवकुमार ने। तो कांग्रेस को लगा कि इन राज्यों में भी क्यों ना क्षेत्रीय नेतृत्व पे ही दाव खेला जाए, इसलिए गहलोत को भी खुली छूट मिल गई, पायलट को खुली छूट मिल गई, कमलनाथ ने तो खैर बिना पूछे ही जो करना था कर दिया। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि जो इंडिया की पहली रैली, इंडिया गठबंधन की रैली भोपाल में होनी थी, हाई कमान को बाद में इन्फॉर्म किया कमलनाथ ने, प्रेस में पहले अनाउंस कर दिया था कि वो रैली भोपाल में नहीं होगी। इत-, इतनी एरोगेंस कमलनाथ में थी। तो इस तरह की चीज़ें जब होती हैं तो कोई भी पार्टी फिर कैसे सरवाइव करेगी, आप ये सोचिए। तो क्षेत्रीय नेतृत्व, नेतृत्व ने या क्षेत्र क्षत्रप जो आपके हैं पार्टी के, उन्होंने पार्टी को ज़मीन में धराशायी कर दिया इन चुनाव ने, ये साफ निकला। और दूसरी तरफ बीजेपी जिससे आप मुकाबला कर रहे थे, जिन्हें कहा जा रहा था कि बीजेपी ये बहुत बड़ी गलती कर रही कि अपने क्षेत्रीय नेतृत्व को साइडलाइन कर रही है, वो भी उस नेतृत्व को जो कांग्रेस के क्षेत्रीय नेतृत्व से ज्यादा बड़ी थी। शिवराज चौहान 18 साल के मुख्यमंत्री, कमलनाथ 18 महीने के भी मुख्यमंत्री नहीं, उसके मुकाबले फिर भी शिवराज चौहान को साइड कर दिया और उनकी लाडली बहना योजना ने एक बहुत बड़ा फैक्टर बीजेपी की जीत में काम किया है। इधर वसुंधरा जैसी जो जनाधार की नेता उसे साइडलाइन कर दिया, रमन सिंह को साइडलाइन कर दिया, लेकिन बीजेपी ने जब वो काम किया तो जो चीज़ नेगेटिव के लिए लग रही थी वो उनके पॉजिटिव में काम कर गई। मेरा कहने का मतलब ये है कि ब्लाइंडली बीजेपी को मत फॉलो करे, कांग्रेस के क्षेत्रीय नेतृत्व को ना तवज्जो दे, क्योंकि रेवंत रेड्डी भी क्षेत्रीय नेतृत्व ही है, लेकिन उन्होंने काम किया। कहने का मतलब यह है कि आप पहले तोलिए, परखिए किस नेतृत्व में कितना दम है, फिर उस पर रिस्पॉन्सिबिलिटी छोड़िए। अगर जहां आपको लगता है कि आपका क्षेत्रीय नेतृत्व अभी इस लायक नहीं है कि पूरी चीज़ उनके हाथ पे छोड़ी जाए, तो वहां मत छोड़िए, वहां केंद्रीय नेतृत्व को चीज़ें अपने हाथ में लेनी पड़ेगी। जैसे उदाहरण के तौर पर दिल्ली, पंजाब, ये दो राज्य में आपको सीधा सीधा उदाहरण के तौर पे उत्तराखंड, तीन राज्य आज के डेट में मैं सीधा सीधा उदाहरण पे दे सकता हूं कि जहां क्षेत्रीय नेतृत्व कमजोर है, यहां जो भी गेम होगी वो केंद्रीय नेतृत्व खुद अपने हाथ से ही खेलेगा। गुजरात एक ऐसा ही राज्य है, गुजरात में भी आपको इसी तरह का खेल खेलना पड़ेगा या फिर आपको कोई तैयार करना पड़ेगा। जैसे असम में आप गोगोई को तैयार कर रहे हैं, गोगोई जो है वो अपने पिता तरुण गोगोई के लेगेसी को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, गौरव गोगोई। तो उसी तरह अगर असम में गौरव गोगोई को तैयार कर रहे हैं, किसी को गुजरात में भी तैयार कीजिए, किसी को उड़ीसा में तैयार कीजिए, जिन्हें आपने छुआ तक नहीं, जिन प्रदेशों को आप ना जाने क्यों भूल गए हैं, आंध्र प्रदेश में तैयार कर दीजिए, ना जाने उसे क्यों भूल गई है कांग्रेस। लगता है कांग्रेस ने अपने भारत के मानचित्र में से उड़ीसा और आंध्र प्रदेश तो कहीं निकाल ही दिए हैं, उनकी बात ही नहीं होती। तो ऐसे राज्यों में इस तरह के बदलाव कांग्रेस को करना बहुत ज़रूरी है अगर 2024 में कहीं सस्टेन करना है या कहीं जो अपना मकसद है उसमें कामयाबी हासिल करनी है तो। और दूसरी बात ये भी अब तय हो चुका है कि अब इंडिया गठबंधन की बैठक में जब भी होगी 6 तारीख को एक आह्वान दिया है, होती है नहीं होती अलग बात है, कांग्रेस की अब वो पोजीशन नहीं है जो पोजीशन होने की उम्मीद थी। अब इसलिए कांग्रेस को सुनना ज़्यादा पड़ेगा, सुनाना ज़्यादा पड़ेगा। तो ऐसे में कांग्रेस के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि जहां पर अभी उसको लगता है कि वो मुकाबले में है, जहां उसको मुकाबला करना है बीजेपी से, वहां पर अपनी ज़मीन और ज़्यादा मजबूत करे और इन पॉजिटिव्स को लेके इन पर काम करे। नेगेटिव चीज़ों को भी ना भूले, नेगेटिव चीज़ों को रिपीट ना करे, बस इसका ध्यान रखें, लेकिन जो इन चुनाव से पॉजिटिव आए हैं उन्हें आगे बढ़ाने की कोशिश करें। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये छोटा विश्लेषण आपको पसंद आएगा। पसंद आया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है। देखते बहुत है, सब्सक्राइब नहीं करते हैं आप लोग। और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। आपकी राय क्या है मैं अपने इस चार्ट में ऐड करूंगा, फिर उस पर वीडियो भी जरूर बनाऊंगा। नमस्कार।